किर्चौफ का नियम किर्चौफ स्रूल चित्र के अनुसार बिंदु A पर I धारा आती है तथा बिंदु A से I धारा तीन भागों I1, I2 वा I3 में बढ़ जाती है अर्थार बिंदु A पर I बराबर I1 धन I2 धन I3 या I, I1, I2, I3 बराबर 0 बिंदु B पर धारा I1, I2 वा I3 पुनह मिलती है वा धारा का मान फिर से वही हो जाता है जो बटने के पूर्व था बिंदु B पर I1 धन I2 धन I3 बराबर I या I1 धन I2 धन I3 रिन I बराबर 0 ये समेकरन किर्चौफ के प्रथम नियम का गणिती रूप है अतह किर्चौफ के अनुसार किसी बिंदु पर आने वाली धाराओं का बीज गणिती योग उस बिंदु से जाने वाली धाराओं के योगफल के बराबर होता है परिपत के किसी बिंदु पर धारा का संगरहन नहीं होता बलकि यह सतत प्रवाहित होता रहता है यह नियम आवेश सनरक्षन नियम के अनुकूल है इस प्रथम नियम को संधी नियम या धारा नियम भी कहते हैं सोचिए त्योहारों में सजावट के लिए श्रेणी क्रम में संयोजित LED बल्बों की लड़ी का उप्योग किया जाता है यदि एक भी बल्ब खराब हो जाए तो पूरी लड़ी खराब हो जाती है ऐसा क्यूं? यदि हमारे घरों के उपकरण भी श्रेणी क्रम में संयोंजित किये जाते तो क्या होता? उधारन दो नीचे दिये गे विद्यूत परिपत से निम्न प्रश्णों के उत्तर ग्याद कीजे क परिपत का तुल्य प्रतिरोथ परिपत में प्रवाहित कुल विद्यूत धरा प्रश्ण में हमें यह एक विद्यूत परिपत दिखाया गया है इस परिपत के लिए हमें परिपत का तुल्य प्रतिरोथ और परिपत में प्रवाहित कुल विद्यूत धरा ग्याद करनी है हम देख सकते हैं इस विद्यूत परिपत में R2 और R3 जो प्रतिरोध है वो समनांतर क्रम में है और R2, R3 के साथ R1 जो है वो श्रेनी क्रम में है साथ ही R1 का मान है सातों R2 का मान आठ ओम R3 बारा ओम और विब्वांतर जो दिया है वो हमें 6 वोल दिया हुआ है तो चलिए सबसे पहले हम परिपत में परिपत के लिए तुल्य प्रतिरोध जो है वो ग्याद कर लेते हैं परिपत का तुल्य प्रतिरोध तो हमें प्रश्ट में परिपत का तुल्य प्रतिरोध ग्याद करने के लिए सबसे पहले R2 और R3 का तुले प्रतिरोद ग्यात करना होगा यदि हम इसके तुले प्रतिरोद को R से प्रदर्शित करें तो संबंध होगा 1 बटे R बराबर 1 बटे R2 घन 1 बटे R3 चलिए इनका इमान रख लेते हैं तो 1 बटे R बराबर हमको मिलेगा R2 का मान 8 ओम याने की 8 और R3 का मान है हमारे पास 12 तो इसे हल करने पर हमें मिलेगा 1 बटे R बराबर यहाँ पर हम लिख सकते हैं 3 धन 2 बटे 24 जिसको हल करने पर हमें मिलेगा 5 बटे 24 और इस प्रकार हम R का मान ले सकते हैं R का क्या मान हो जाएगा? 24 बटे 5 और ये हो गया हमारे पास 4.8 ohm चलिए आगे हल करते हैं हमने देखा कि R2 और R3 का जो तुल्य प्रतिरोध है वो हमको मिला R का मान मिला है 4.8 ohm तो इस नए परिफद में आप देख सकते हैं कि R2 और R3 का जो तुल्य प्रतिरोध है उसको हम R से प्रदर्शित कर रहे हैं तो इसका मान हमको कितना मिल गया 4.8 अब इसमें आप देखिए कि R1 और R जो है वो श्रेणी क्रम में है तो इनका तुले प्रतिरोध ग्याद करने के लिए हमें क्या करना होगा यदि हम इसके तुले प्रतिरोध को R डेश से वेक करें तो R डेश बराबर हमको मिलेगा R1 धन R और R1 का मान कितना है 7 O तो हम लिख सकते हैं 7 और R का मान हमने निकाला है 4.8 O यने कि हमें मिलेगा ये मान 11.8 O के बराबर इसलिए अब हम कह सकते हैं कि जो परिपत है परिपत का तोल्य प्रतिरोध हमें प्राप्थ हुआ है बराबर 11.8 O इस प्रकार प्रश्न का पहला भाग जो है वो हल हुआ चलिए अब हम प्रश्न का दूसरा भाग हल करते हैं जिसमें हमें ग्याद करना है परिपत में प्रवाहित कुल विद्युद्धारा तो परिपत में प्रवाहित कुल विद्युद्धारा को ग्याद करने के लिए हमें किनकी चीज़ों के आशकता होगी देखिए यहाँ पर हमें ये 6 वोल्ट का विभांतर दिया हुआ है तो सबसे पहले हम लिख दियुद्ध बैटरी द्वारा परिपत में कुल विभांतर वी बराबर कितना है। च्छे वोल्ट और तुल्य प्रतिरोध परिपत में कितना है तुल्य प्रतिरोध परिपत में हमने अभी पिछली जो गढ़ना की है वो हमें कितना मिला था ग्यारा दशमलों आठ ओम साथी ओम के नियम से हम जानते हैं ओम के नियम के अनुसार वी बराबर होता है आर आई जहां वी विभांतर है आर प्रतिरोध और आई जो है वो विद्युद्धारा है तो इन सब भी का हम यहां मान रख लें तो विभांतर जो है वो हमको कितना है छे वोल्ट प्रतिरोध जो तोले प्रतिरोध हमने कैलकुलेट किया था वो है ग्यारा दशमलों आठ और आई का मान हमें ग्यात करना है तो मान रखने पर हमें प्राप्त हुआ 6 बराबर 11.8 गुणित आई चलिए आगे देखते हैं वी बराबर आराई में मान रखने पर हमें प्राप्त हुआ है 6 बराबर 11.8 गुणित आई तो अब आई का मान ग्यात करने के लिए हम इसे लिख सकते हैं 6 बटे 11.8 याने कि इसका मान हमें प्राप्त होगा 0.508 एंपियर तो इस प्रकार विद्युद्धारा जो प्रवाहित हो रही है उसका मान हो गया 0.508 Ampere इस प्रकार प्रेश्न हल हुआ